आज मैं बना रही हूँ karele ka Achar और इसमें लहसुन वगैरह नहीं इस्तेमाल करूँगी। जिन लोगों को लहसुन से परहेज है उनके लिए भी ये अचार अच्छा है, खा सकते हैं। इस अचार को जब तक चाहें, जितना साल तक चाहें उतना साल तक स्टोर कर सकते हैं। ऐसा तरीका बताऊंगी, ख़राब नहीं होगा, बिल्कुल परफेक्ट तरीका। तो मैं अचार बनाने के लिए लगभग 500 ग्राम करेला एकदम ताज़ा ली हूँ, एकदम फ्रेश करेला है और इसे धो ली हूँ। एक डेढ़ घंटा पहले धोकर मैं इसका पानी सुखा ली हूँ। थोड़ा थोड़ा दोनों तरफ से काट दूँगी। करेला ऐसे काट सकते हैं अचार के लिए, अगर आप चाहें तो ऐसे लंबाई में काट सकते हैं, जैसे लंबा लंबा आम का होता है ना, उस तरीके से। अगर इसमें बीज हो ना तो ऐसे काट कर आराम से बीज निकाल सकते हैं इस तरीके से। पहले टुकड़ा कर लेंगे ना, तब बीज निकालना बिल्कुल आसान हो जाता है ऐसे। अगर छोटे साइज़ के करेला लेंगे तो ज़्यादा बीज नहीं रहता है, इस बात का आप ध्यान दे के लेंगे कि करेला ज़्यादा मोटा, ज़्यादा पुराना ना हो तो बीज कम रहता है। तो पहले मैं इसे काट कर तैयार कर ली हूँ। मैं 500 ग्राम करेला ली हूँ, आप अपने ज़रूरत के हिसाब से ले सकते हैं जितना आपको बनाना हो। पहले धोकर एक डेढ़ घंटा पहले धोकर चाहे धूप में रख दें या पंखे के नीचे रख दें, पानी अच्छे तरीके से सूख जाना चाहिए। और ये बीज है, इसे हटा दे रही हूँ। बाकी के करेला बचा है हमारे पास, सब्जी में इसे मैं डाल दूँगी। और इसमें एक बड़ा चम्मच नमक डाल दी हूँ। अच्छे तरीके से मिलाकर कम से कम 20-25 मिनट के लिए इसे रख दूँगी। चाहे तो धूप में रख दें या कहीं भी रख दें, अंदर ही रख देंगे तब भी कोई दिक्कत नहीं होगी। लगभग 20-25 मिनट हो गया है, इसमें थोड़ा पानी निकल जाता है, तब इसका कड़वापन कम हो जाता है। किसी कपड़े पे या किसी भी बर्तन में इसे निकाल कर धूप में रख दें। ये देखिए थोड़ा पानी है, इसे मैं हटा दे रही हूँ पानी को। कपड़े में डालेंगे तो जल्दी सूख जाएगा। ये जो हाथ में पानी लग रहा है ना, इसे सूखना है। लगभग एक घंटे के लिए रख देंगे, चाहे तो आधा घंटे के लिए भी रख सकते हैं, इतने में पानी सूख जाता है। ये देखिए सूख गया है। आप चाहे तो पंखे के नीचे भी रख सकते हैं, अगर धूप में ना रखना चाहें तो। पानी नहीं लगा है। अचार के लिए मसाले ले लेंगे। 3 चम्मच मैं धनिया ले ले रही हूँ साबुत, नॉर्मल चम्मच है जिससे डेली घर में खाना वगैरह खाते हैं वही चम्मच है। और ये जीरा है, 2 चम्मच जीरा ले ले रही हूँ। 500 ग्राम करेले में इतना मसाला काफ़ी है, वैसे आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। और ये सौंफ है, सौंफ भी 2 चम्मच ले ले रही हूँ। और 1 चम्मच में मेथी दाना ले ले रही हूँ। छोटे चम्मच से थोड़ा कम है, पूरा चम्मच नहीं भरा है, मेथी दाना कम ही डालें। और इन्हें भूनना है। और जो अब मसाला ले रहे हूँ ये सरसों वगैरह, इन्हें ज़्यादा भूनना नहीं, सिर्फ गर्म करना है, इनकी नमी ख़त्म करना है। लगभग 3 चम्मच ली हूँ। और ये है कलौंजी, कहीं से कलौंजी बोलते हैं, कहीं मंगरेल बोलते हैं, इसे एक छोटा चम्मच ली हूँ। और इतना ही मैं अजवाइन ले ले रही हूँ।
अब भून लेंगे। गैस पे मैं एक कढ़ाई रखी हूँ और पहले इसे भून लेंगे। धनिया, जीरा, सौंफ और मेथी को मीडियम फ्लेम पर गैस करके इसे भूनेंगे ताकि मसाले जले ना। मसाले भूनकर अचार में इस्तेमाल करेंगे तो तीन फ़ायदा होता है। पहला फ़ायदा है कि इसकी खुशबू ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाती है। अब मैं जो अलग से मसाला रखी थी सरसों वगैरह, उसे डाल दे रहा हूँ। जब चटर पटर की आवाज़ आने लगे तब ये मसाले डाल दें। और दूसरा फ़ायदा कि इसकी नमी ख़त्म हो जाती है। तीसरा फ़ायदा है कि अचार को ख़राब होने के कोई चांस ही नहीं रहता है, ज़ीरो परसेंट चांस नहीं रहता है, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। तो मसाले तो हमारे भुन गए, अब मैं निकाल ली हूँ। सेम कढ़ाई में मैं सरसों का तेल गरम कर ले रही हूँ। अचार में सरसों का तेल ज़्यादा अच्छा लगता है। 200 सौ एम एल मैं सरसों का तेल ली हूँ और ये मसाले हमारे ठंडे हो गए हैं। जब मसाला ठंडा हो जाए तब पीस लें। जब मसाले में नमी नहीं होगी तो आपका अचार कभी नहीं ख़राब होगा। इसमें मैं लगभग दो चम्मच हल्दी पाउडर डाल दे रही हूँ, साथ में मसाले के मिक्स हो जाएगा पीसते समय। और इसमें डेढ़ चम्मच नमक डाल दे रही हूँ। नमक मैं पहले भी डाली हूँ करेले में, इसलिए अभी नमक कम इस्तेमाल कर रही हूँ। दरदरा पीस कर तैयार करेंगे। इस अचार को आप जब तक चाहें तब तक रख सकते हैं, अचार ख़राब नहीं होगा अगर मेरे तरीके से बनाएंगे तो। अब मसाला एक बर्तन में निकाल ले रहा हूँ। इसमें मैं एक चम्मच भर के कश्मीरी लाल मिर्च डालूंगी और एक छोटा चम्मच घर का पिसा हुआ लाल मिर्च डालूंगी। कश्मीरी लाल मिर्च से अचार में अच्छा कलर आता है। और गैस पे मैं तेल गरम करी हूँ, धुआं उठते तक तेल ऐसे गरम करें, फिर गैस बंद करके थोड़ा सा तेल मैं निकाल ले रही हूँ, बाद में इस्तेमाल करूँगी। तेल इसलिए गरम करते हैं कि जब सरसों का तेल तैयार करते हैं थोड़ा सा पानी के छींटा मारकर तब तेल तैयार करते हैं, तो इसमें नमी रहती है, गरम कर लेंगे तो नमी ख़त्म हो जाएगी, आपका अचार ख़राब नहीं होगा। अचार सरसों का तेल से ही बनाएं, ज़्यादा टेस्ट आता है। थोड़ा तेल ठंडा हो जाए तो एक चौथाई चम्मच हींग डाल दें, जो मैं डाल दी हूँ, और तैयार मसाला डाल दे रही हूँ। इसे मिला ले रही हूँ। ज़्यादा गर्म तेल में ना डालें, नहीं तो मसाले सूखे हैं, जल जाएंगे, तब अचार का टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। थोड़ा ठंडा होने दें तीन चार मिनट, उसके बाद करेला डाल दें, जो मैं डाल दे रही हूँ, और अच्छे तरीके से मिला दे रही हूँ। अगर यह वीडियो आपको ज़रा भी पसंद आए तो अपने फैमिली और मित्रों में ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हों, अभी तक सब्सक्राइब न किए हों तो प्लीज़ मैं आप सबसे अपील कर रहा हूँ, बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा। इसे कवर कर दे रहा हूँ पंद्रह बीस मिनट के लिए।
अब अचार थोड़ा ठंडा हो गया, एक बर्तन में निकालूंगी, अच्छे तरीके से ठंडा हो जाए। अगर यह वीडियो आपको पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, ना पसंद आए तो डिसलाइक कर दीजिएगा। यदि आप डिसलाइक कर रहे हैं तो ज़रूर बताएं कि इसमें आपको क्या अच्छा नहीं लगा, ताकि हमें पता चले। आगे से मैं सुधार करने की पूरी कोशिश करूंगी। एक मैं कांच का जार ले ली हूँ, अच्छे तरीके से इसे धोकर धूप में सुखा ली हूँ, बिल्कुल नमी नहीं रहना चाहिए, तब अचार इसमें भर दें। मैं कढ़ाई में पलट कर एक बार और मिला दे रही हूँ। थोड़ा ठंडा हो गया है। जब कम्प्लीटली अचार ठंडा हो जाए तभी किसी बर्तन में भरें। अचार का दुश्मन नमी होता है, ज़रा सा भी नमी रहेगा तब आपका अचार ख़राब हो जाएगा। मैं इसमें भर दे रही हूँ। आप अचार बनाते समय जो भी बर्तन इस्तेमाल कर रहे हो, कढ़ाई और कंटेनर, कलछिल, अच्छे तरीके से सुखा कर इस्तेमाल करेंगे तब आपका अचार कभी नहीं ख़राब होगा। एक बार ऐसे करके देखें, कभी नहीं ख़राब होगा। कम्प्लीटली ठंडा होने के बाद ही किसी बर्तन में भरें। हमारा अचार अच्छे तरीके से ठंडा हो गया, मैं इसमें भर दे रही हूँ और इसके ऊपर से मैं तेल भर दूंगी जो अभी निकाली थी। तेल चाहें तो आप दो तीन दिन के बाद भी भर सकते हैं, लेकिन मैं आपको बताने के लिए थोड़ा तेल निकाल ली हूँ और भर के दिखाऊंगी। जब अचार ताज़ा बनाते हैं, चाहे आम का हो या कटहल का, करेले का, कोई भी अचार हो, ताज़ा रहता है तो ज़्यादा जगह लेता है कंटेनर में, इसलिए तुरंत तेल ना भरें। तीन चार दिन इसे धूप में रख दें, थोड़ा सा गल के नीचे आ जाए तब तेल भरें। अब मैं भर के आपको दिखा रही हूँ, थोड़ा ही तेल भर रही हूँ, ज़्यादा नहीं बचाई हूँ। पहले तेल को अच्छे तरीके से गर्म करें, फिर ठंडा करके कंटेनर में भर दें। तीन चार दिन के बाद इस तरीके से जितना अचार हो तेल में डूबा होना चाहिए, तब आप अचार पाँच छः साल तक रख सकते हैं, ख़राब नहीं होगा। इसमें मैं एक बड़ा चम्मच वाइट विनेगर डाल दे रही हूँ, जिसे सफ़ेद सिरका बोलते हैं। जो चाउमीन में डालते हैं ना, वही सिरका है। सिरका डालने से अचार के सेल्फ लाइफ भी बढ़ जाती है और जल्दी से गल के खाने के लिए तैयार हो जाता है, टेस्ट भी अच्छा आता है। और ये हमारा अचार है दो तीन साल पुराना, लगभग तीन साल पुराना अचार होगा, मुझे याद नहीं है। मैं ऐसे, मुझे लग रहा है कि तीन साल पुराना अचार हमारा है। ऐसे मैं कई कंटेनर भर के रखी हूँ, लगभग पाँच छः कंटेनर होंगे अलग-अलग तरह का। ऐसे अगर आप तेल भर के रख देंगे ना तो अचार आपका ख़राब नहीं होगा। जब इस्तेमाल करने के लिए निकालें तो चम्मच सूखा इस्तेमाल करें, पानी ना लगा हो। अचार का दुश्मन नमी होता है, अगर नमी नहीं इसमें जाएगी तो आपका अचार ख़राब नहीं होगा। साफ़ सुथरा कपड़े से बांधकर इसे कम से कम एक हफ्ता धूप में रख दें। आठ से दस दिन तक धूप में इसे रखेंगे और थोड़ा सा हिला देंगे, ऊपर नीचे कर देंगे ना, तो अचार जल्दी खाने के लिए तैयार भी हो जाएगा और ख़राब होने का चांस बिल्कुल नहीं रहेगा। जब अंदर रखें तब ढक्कन टाइट करके रखें, इसमें नमी न जाए। बारिश में अचार ज़्यादा ख़राब होता है, बारिश में बार-बार ना खोलें। खाने के लिए किसी अलग बर्तन में अचार निकाल लें, तब आपका अचार ख़राब नहीं होगा। तो मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ।